ए कॉमा बी, एक पॉइंट है ए कॉमा बी जो कि लाई करता है X-axis पे, ओके, और सी डी जो है वो लाई करता है ऑन द लाइन दिस, और हमें बताना है बी स्क्वायर प्लस का डी स्क्वायर। हमें बताना क्या है, बी स्क्वायर और डी स्क्वायर। आप बताओ अगर कोई पॉइंट X-axis पे लाई करता है तो उसका जो वाई कोऑर्डिनेट है क्या वो जीरो के बराबर होगा? तो क्या बी की वैल्यू जीरो के बराबर होगी? यस और नो? भाई यही तो समझते हो कि X-axis पे हमारा जो वाई कोऑर्डिनेट होता है क्या वो जीरो के बराबर होता है? इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे बी बराबर तो जीरो हो गया, ठीक है। अब जो c कॉमा d है वो हमारा लाई कर रहा है y बराबर टू पे। कोई भी पॉइंट किसी भी लाइन पे लाई करता है तो मतलब सेटिस्फाई करेगा, तो ये y कोऑर्डिनेट है और ये y लिखा है तो d बराबर क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। तो बस पुट कर दो, जीरो स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर, क्या आंसर फोर आ गया। ए पार्ट, ए पार्ट आ गया, ए पार्ट आ गया, जरा देख लो, ए पार्ट फोर के बराबर आ जाएगा, तो फोर के बराबर आ गया, ए पार्ट आंसर आ गया, समझ में आया, फोर, ठीक है।